आज मैं आपको थोड़ा बहुत जो आपके लेथ मशीन के जॉब्स होते हैं उनके बारे में बताने जा रहा हूँ तो बेसिक ऑपरेशन्स हम इसमें देखेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि डिफरेंट टाइप्स के मैंने जॉब्स रखे हैं डिफरेंट जॉब्स इसमें पर यह ता जो की सबसे पहले इसमें राइट साइड फेसिंग जानी की जो फेशिंग हमेश्फ इस cavalet portion पर होती है यह पूरा आपका job है जाफीस है यह स्पेंजित में नहीं आप मांद सकतेयं से ठीक है तो इस पर जो है इस वापॉर्जन पर जो सब्सेंग होने उर ये लेंथ कम हो जाती है, ये जब complete length है, ये कम हो जाती है, क्यों क्योंकि जब आप इसका यहाला portion निकालेंगे तो ये ध्यूदरे कम होगा, ठीक है, तो ये facing के लाती है, जिसमें कि इसका dia कम होगा, sorry, इसकी length कम होगा, दूसरा option आता है हम इसमें turning पे, turning जो process है, वो एक तरह से मैटल रिमोविंग प्रोसेस है जिसमें कि इसका डाया कम होता है यह आप देख रहे हैं कि जो यह प्रोसेस की गई है यह वाली जो इस वाले पोर्शन पर की गई है यह तो आपका फेसिंग था जो इस वाले पोर्शन पर की गई है यह टर्निंग आपका तो टर्निंग में जो है इसका डाया कम होगा ठीक है नेक्स्ट ऑपरेशन इसमें इस्टेप टर्निंग इस्टेप से आप समझते के हैं सीडी तो यह स्टेप टर्निंग हुई जिसमें की हमने कि जिसमें की यह यह वाला पॉर्शन है यह वाला पॉर्शन जो है इसका हमने थोड़ा डाया कम किया उससे थोड़ा ज्यादा डाया इसका है तो यह स्टेप टर्निंग क्यालाती है ठीक है और यह हमने दोनों साइड किये है तो इसमें ऑपरेशन कौन से हुए फेसिंग सिंपल टर्निंग और यह स्टेप टर्निंग तो यह हमारा है पहला जोब देर आते हैं हम अपने जॉब नंबर टू पर तो इसमें भी सबसे पहले हमने फेसिंग की है ठीक है इसमें इसकी लेंद कम हुई नेक्स हमने इसमें टर्निंग किये राइट साइड में इसको बताय होगी size कम होगा length इसकी और जो turning है उसमें diameter कम होगा जैसे कि आप देख पारें यह पीछे का जो portion है इसका diameter थोड़ा इससे जादा है ठीक है तो जिसमें diameter कम होता है वो होती है turning process और जिसमें facing होती है उसमें क्या length कम होती है and